जापानी बने बाहुबली के फैन, टीम को भिजे ये गिफटस कुछ दिन पहले ही बाहुबली डायरेक्टर एसस राजमॉली और प्रोडियूसर शोम्बू यार लागड़ा जापान में बाहुबलीड के सेलिब्रेशन में शामिल होने पहुँचे थे ये सेलिब्रेशन जापान में बाहुबलीड के एक सौ दिन तक फैटर्स में चलने को लेकर हुआ था जापान में बाहुबली फैंस ने डायरेक्टर और प्रोडियूसर पर खूब ब्यार बरसाया और उन्हें इस बेहतरीन फिल्म को बनाने के लिए कई सारे तोफित दिये आए देखें आखिर जापानी फैंस ने बाहुबली मेकर्स को क्या गिफ्ट किया जापानी फैंज से मिले गिफ्ट्स को फिल्म की एक ट्रेस अनिशका शेटी और प्रोडियूसर शोबू यार लागडा ने ओपन किया डायरेक्टर एस एस राजमॉली ने कहा हमें जापान से आए हुए एक हफ़ता हो गया है मैं जापान का शुक्रिया कहना चाहूंगा बाहु बली का शुक्रिया हमें इसकी वज़े से कई देशों में जाने का मौका मिला और इनमें सबसे फेवरेटर देश जापान रहा राज मौली ने आगे बताया कि उन्हें जापान में भरपूर प्यार मिला उन्होंने कहा हमें कई गिफ्ट बॉक्स दिये गए अब हम इन्हें एक एक कर खोल रहे हैं बतादे मेकर्स को मिले गिफिक्स में फैंड्स द्वारा बनाई गई पेंटिंग्स पंखें और कई तरह की चीज़ें शामिल है राज मौली ने कहा कि फैंस के ये गिफिक्स सब के चेहरों पर बड़ी मुस्कान छोड़ रहे हैं राज मौली ने कहा कि हर तोफे को एक खास आठ से सजाया गया है मैं उन लोगों का शुक्र गजार हूँ राज मौली ने ये भी बताया कि अभी तक उन्होंने प्रभास और राणा डगुबाती के गिफिक्स नहीं खोले है क्योंकि मैं अभी तक उनसे मिला नहीं हूँ